मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आपका इस चैनल Technical Blog में। आज कई दिनों के बाद upsssc की न्यूज़ मेरे पास आई है और ये न्यूज़ ये देखेंगे तो आप 14 अगस्त को ये नोटिस एक वहाँ से जारी हुआ था। ये नोटिस आज जो है वेबसाइट पर मिला है, तो इस पर मैं वीडियो बना रहा हूँ। आप लोगों के लिए एक बुरी खबर है क्योंकि यहाँ पर वैकेंसी से रिलेटेड है, तो इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा कि आखिर क्या है। तो इसे मैं पूरा पढ़ के सुनाने वाला हूँ। ये अब ये पता नहीं क्या करना चाहता है बोर्ड, और हमको लगता है वैकेंसी ये धीरे धीरे ये ख़त्म कर देना चाहता है। 2016 की वैकेंसी को ये लोग ख़त्म करके नए सिरे से वैकेंसी निकालना चाहते हैं। क्या मंशा है इनकी, ये तो यही लोग जाने। लेकिन ये पूरी न्यूज़ जो है मैं आपको पढ़ के सुनाने वाला हूँ कि आखिर ये पूरी न्यूज़ है क्या। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, पिकअप भवन, तृतीय तल, गोमती नगर, लखनऊ, संख्या 145 बटा इतना इतना। उसके बाद लखनऊ, 14 अगस्त को ये नोटिस वहाँ से, मतलब 14 अगस्त को ये नोटिस की डेट है और यहाँ मुझे जो वेबसाइट से मिला है ये आज अपलोड हुआ है। आज के दिन ये नोटिस को अपलोड किया गया है। ये नोटिस जो जब ये नोटिस जब का है 14 अगस्त को, तो ये नया नोटिस है। इसमें क्या दिया है इसके बारे में आपको शुद्धि पत्र है ये, आप ये समझ लीजिए कि क्या हो सकता है। तो यहाँ पर आयोग विज्ञापन संख्या 28 परीक्षा 2016 द्वारा सम्मिलित अवर अभियंता उपवास्तुविद प्रतियोग, प्रतियोगात्मक परीक्षा 2016 सेकंड के अंतर्गत चार विभिन्न विभागों के विभिन्न व्यवसायों के अवर अभियंता, सिविल यांत्रिक, विद्युत सहायक के चार सौ तिरासी एवं उप वास्तुविद के छः पदों सहित कुल पद चार सौ नवासी रिक्त पदों पर सीधी भर्ती के माध्यम से चयन प्रक्रिया हेतु दिनांक सत्ताईस बारह दो हज़ार सोलह से इक्कीस एक दो हज़ार सत्रह तक ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं, जिसके अंतर्गत विज्ञापन के प्रास्तर की सारणी एक के क्रमांक तीन पर UP construction and infrastructure development corporation limited, पूर्ववर्ती उत्तर प्रदेश समाज कल्याण निगम लिमिटेड लखनऊ के अंतर्गत अवर अभियंता के सत्रह पद, अवर अभियंता सिविल के अस्सी पद एवं उपवास्तुविद के छः, कुल एक सौ तीन पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। आयोग के उक्त विज्ञापन के क्रमांक तीन पर उल्लिखित उक्त विभाग के पत्र संख्या दस आठ सौ बाईस और ये नंबर लिखा हुआ है, दिनांक 16 मार्च 2020 द्वारा अवर अभियंता व उपवास्तुविद के उक्त 103 पदों पर चयन की कार्रवाई स्थगित करने का अनुरोध किया गया है। यानी उस विभाग ने इनको upsssc को स्थगित करने के लिए कहा है। इस संबंध में सम्यक विचारोपरांत आयोग की बैठक दिनांक 14 जुलाई में यह निर्णय लिया गया है कि चूंकि आयोग स्तर पर पदों के स्थगित रखने का कोई प्रावधान नहीं है, यानी कि ये वैकेंसी को मतलब स्थगित नहीं कर सकते हैं कि बाद में आएगी या नहीं आएगी, इस तरीके से बता रहे हैं। अतः आयोग के उक्त विज्ञापन संख्या अट्ठाईस परीक्षा अट्ठाईस परीक्षा सोलह के प्रस्तर की सारणी के क्रमांक तीन पर प्रकाशित उक्त कारपोरेशन के अवर अभियंता विद्युत के सत्रह पद यानी इलेक्ट्रिकल के सत्रह पद, उसके बाद अवर अभियंता सिविल के यानी सिविल के अस्सी पद और उप उप वास्तुविद के तीन यानी टोटल 103 पदों के अधिचयन उन्हें मूल रूप से वापस कर दिया जाए। विज्ञापन के प्रस्तर सात की सारणी एक के क्रमांक में तीन प्रकाशित और अभियंता के सत्रह पद और अभियंता सिविल के अस्सी पद, सिविल के अस्सी पदों को और उप वास्तुविद के छः पदों को कुल यानी टोटल 103 पदों के अधिचयनों को वापस किए जाने के फलस्वरूप विज्ञापन संख्या अट्ठाईस सोलह के विज्ञापित कुल रिक्त पदों की संख्या चार सौ नवासी के स्थान पर अब तीन सौ छियासी रह गई, यानी इन्होंने पदों को डिक्रीज कर दिया। ये बहुत ही बड़ी न्यूज़ है मेरे भाई, ये बहुत ही बड़ी न्यूज़ है क्योंकि इन्होंने वैकेंसी को कम कर दिया है और वो भी थोड़ा बहुत नहीं, एक सौ तीन वैकेंसी को कर कम कर दिया। अगर आप लोग नहीं जागे तो ये वैकेंसी पूरी तरीके से ख़त्म होने वाली है, मुझे ऐसा ही लगता है। बाकी सरकार क्या करेगी वो जाने, लेकिन जिस तरीके से इन्होंने वैकेंसी कम की है, इतने दिनों बाद इन्होंने वैकेंसी को कम कर दिया, अब इसके बाद ये पता नहीं क्या करेंगे। उसके बाद देखिए आगे इन्होंने क्या कहा है, उपरोक्त स्थिति में प्रश्नगत विज्ञापन के अंतर्गत उपवास्तुविद के रिक्त पदों की संख्या शून्य हो गई है, यानी जो ये पोस्ट थी उपवास्तुविद, इसकी संख्या अब शून्य हो गई है और वैकेंसी टोटल जो आपकी चार सौ नवासी थी अब वो तीन सौ छियासी हो गई है, यानी एक सौ तीस पदों को कम कर, एक सौ तीन पदों को कम कर दिया गया है। विज्ञापन संख्या अट्ठाईस परीक्षा सोलह के अंतर्गत आवेदन करने वाले संबंधित अभ्यर्थियों के तद एतद सूचित किया जाता है कि आयोग के उक्त विज्ञापन संख्या 28 परीक्षा 2016 में प्रकाशित और अभियंता एवं तकनीकी सहायक के कुल रिक्त पदों की संख्या चार सौ नवासी के स्थान पर तीन सौ छियासी पढ़ी जाए तथा विज्ञापन संख्या उक्त सीमा के को संशोधित संशोधित समझा जाए। और भवदीय विपिन कुमार मिश्रा परीक्षा नियंत्रक। तो यहाँ पर ये पूरी न्यूज़ थी, मैंने सोचा आप लोगों को जानकारी दे दूँ और आप लोग अब भी नहीं अगर जाग रहे हैं तो ये जान लीजिए वैकेंसी मुझे नहीं लगता है होने वाली। अगर twitter के लिए मैंने आप लोगों से पहले भी कहा था, लेकिन एक बार twitter वार भी किया था, आप लोग शामिल ही नहीं होते twitter वार में, तो अब ये समझ लीजिए इसका नतीजा केवल आप लोगों को भुगतना पड़ेगा। जितने लोग इस वैकेंसी में शामिल हैं 2016 के सभी लोगों को इसका नतीजा भुगतना पड़ेगा। एग्जाम का तो पता नहीं, एग्जाम के बारे में नहीं बताया, लेकिन वैकेंसी को ये कम कर दिए हैं। एग्जाम के बारे में अभी ये नहीं बताया है कब कराएंगे, इसमें कुछ नोटिस में ऐसा कुछ दिया ही नहीं है। तो इस वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर करना। अगर आप अपना खुद का भला चाहते हैं तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा और शेयर तो मतलब कर दीजिएगा अपने दोस्तों के पास जो इस वैकेंसी में हैं या नहीं है, दो हज़ार अट्ठारह वाली सोलह वाली दोनों में जो लोग हैं सबके पास शेयर करिए, सबको twitter से जोड़िए।
अगर आप comment करेंगे, जब आप कहेंगे, जब काफ़ी लोग हो जाएंगे तो ग्रुप बनाऊंगा टेलीग्राम पे और व्हाट्सएप पे। उसके बाद एक दिन ट्वीट किया जाएगा, जम के twitter वार होगा, तब जाकर हो सकता है कुछ हो, नहीं तो कुछ होने वाला नहीं है। तो इस वीडियो को शेयर तो ज़रूर करना, और चाहे कुछ करना है चाहे ना करना। Okay, thank you.